हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं glucose six phosphate dehydrogenase deficiency की, ठीक है। तो ये इंट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया में हम इन दोनों की बात कर चुके हैं, तो हम आज इसकी और इसकी बात करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज का वर्क क्या होता है सबसे पहले हम देख लें। तो देखिए ये ग्लाइकोलिसिस में जब देखते हैं तो देखिए सबसे पहले ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनता है और ये देखिए पूरी ग्लाइकोलिसिस होती है, ठीक है। और ये पूरी ग्लाइकोलिसिस में देखिए यहाँ पे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से ये यहाँ पे glucose six phosphate dehydrogenase enzyme work करता है और इसको कन्वर्ट कर देता है सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट में, ठीक है। ये आगे के पाथवे से हमको नहीं मतलब है, यहाँ पे सिर्फ देखिए ये इसको ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट में कन्वर्ट करता है और यहाँ पे देखिए ये एन ए डी प्लस को ये कन्वर्ट कर देता है एन ए डी पी एच में, ठीक है। तो ये जब एंजाइम वर्क करता है तो ये इसमें कन्वर्ट होता है और ये N A D plus convert हो जाता है N A D P H में, ठीक। तो ये तो हो गया। अब यही यहाँ पे दिखाया गया, देखिए ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, जब glucose six phosphate dehydrogenase work किया यही एंजाइम, तो ये कन्वर्ट हो गया सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट में और ये एन ए डी प्लस जो था ना ये N A D P H form में आ गया, ठीक है। तो N A D P H form में आ गया यानी ये रिड्यूस फॉर्म में आ गया, ठीक। अब ये देखिए, अब ये जब रिड्यूस फॉर्म में आया, अब ये N A D P H reduce form में हो गया। अब क्या करेगा ये, ये देखिए ये ग्लूटाथियोन है, ठीक है। इस ग्लूटाथियोन पे ये वर्क करेगा ग्लूटाथियोन रिडक्टेज की मदद से। तो यहाँ पे जब वर्क करेगा ना, ये अब खुद रिडक्टेज फॉर्म में अभी तक था, लेकिन जब ये ग्लूटाथियोन रिडक्टेज इस पे वर्क करेगा तो इसका रिडक्शन जो होता है ना वो इस पे लेके चला जाएगा। तो ये देखिए ये अभी तक रिडक्शन फॉर्म में था और ये ऑक्सीडाइज फॉर्म में था, लेकिन जब ये एंजाइम वर्क किया तो ये देखिए ये अब दोबारा ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ गया और ये ऑक्सीडाइज से ये रिड्यूस फॉर्म में चला गया, ठीक है। अब ये रिड्यूस हो गया। अब ये ग्लूटाथियोन रिड्यूस फॉर्म में जो है देखिए एच टू ओ टू, ठीक है, ये हमको मालूम ऑक्सीडेटिव एजेंट है, इनको ये कन्वर्ट कर देता है और इसको न्यूट्रल कर देता है। तो देखिए ग्लूटाथियोन जो है कितना मेजर रोल प्ले कर रहा है, लेकिन ये वाला रोल प्ले करने के लिए ना ये ग्लूटाथियोन जो है ये ज़रूरी है कि ये रिड्यूस फॉर्म में रहे, ऑक्सीडाइज फॉर्म में रहेगा तो ये कैसे प्ले कर पाएगा, इस वजह से रिड्यूस फॉर्म में रहे। और इसको रिड्यूस फॉर्म में होने के लिए एन ए डी पी एच होना ज़रूरी है और एन ए डी पी एच होने के लिए ये एंजाइम होना ज़रूरी है। अगर ये एंजाइम नहीं होगा तो ये नहीं होगा, और जब ये नहीं होगा तो ये ऑक्सीडाइज से रिड्यूस फॉर्म में नहीं जाएगा, जिसकी वजह से ये जो है एच टू ओ टू या ऑक्सीडेटिव एजेंट ये ब्रेकडाउन नहीं होंगे, ठीक है। तो ये हम पहुँचाएंगे। तो इसमें जो G six P D deficiency में यही एंजाइम डिफिशिएंट हो जाता है, जिसकी वजह से ना ये बनता है, और जब ये नहीं बनेगा तो इससे ये वाला कन्वर्जन भी रुक जाता है, जब ये नहीं बनेगा तो ये वाला कन्वर्जन भी नहीं रुक जाता है। तो पूरा कन्वर्जन रुकने की वजह से ये जो होते हैं ऑक्सीडेटिव एजेंट ये हार्म पहुंचाने लगते हैं और सेल डिस्ट्रॉय होने लगता है। तो देखिए यह यहाँ पे बताया गया। देखिए एक्स लिंक रेसेसिव, तो ये एक्स लिंक रेसेसिव डिजीज है और ये glucose six phosphate dehydrogenase enzyme जिसको हम G six P D deficiency बोलते हैं, ये हमको देखने को मिलती है। यानी इस एंजाइम की डिफिशियंसी देखने को मिलेगी, इसमें प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। इसकी वजह से क्या होगा, डिक्रीज एन ए डी पी एच, तो देखिए ये एन ए डी पी एच कम हो जाएगा, जिसकी वजह से डिक्रीज रिड्यूस ग्लूटाथियोन। तो देखिए जो ग्लूटाथियोन है ये रिड्यूस जो होता है रिड्यूस फॉर्म में ये कम हो जाएगा, ठीक है। ये वाला कम होगा, पहले ये कम होगा, इसकी वजह से ये वाला कम हो गया, यही यहाँ पे बताया गया पहली लाइन में। उसकी वजह से फिर क्या होगा, increase RBC susceptibility to oxidative stress. तो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के लिए ये जो ऑक्सीडेटिव एजेंट है जब डिस्ट्रॉय नहीं होंगे तो जो आरबीसी है, आरबीसी की ससेप्टिबिलिटी जो है ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के लिए बढ़ जाएगी। जैसे सल्फा ड्रग्स है, एंटी मलेरियल ड्रग्स है, फावा बीन्स है, ठीक है। तो जब ये डिस्ट्रॉय नहीं होंगे तो आरबीसी की ससेप्टिबिलिटी बढ़ जाएगी, और जब आरबीसी की ससेप्टिबिलिटी बढ़ेगी इसकी वजह से आरबीसी जो होगी ब्रेकडाउन होगी, इस वजह से हमको हीमोलिसिस देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये हीमोलिसिस जो होती है मोस्टली इंट्रावेस्कुलर हीमोलिसिस हमको देखने को मिलती है, ठीक। और यहाँ पे वही देखिए तो क्या होगा, causes extravascular and intravascular haemolysis. तो देखिए G six P D deficiency में हमको एक्स्ट्रावेस्कुलर और इंट्रावेस्कुलर दोनों डिफिशियंसी देखने को मिलेगी, ठीक है। और मोस्टली इंट्रावेस्कुलर देखने को मिलती है, एक्स्ट्रावेस्कुलर भी देखने को मिलती है, तो दोनों देखने को मिलेगी। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ मैकेनिज्म हम बता दिए। अब देखिए इसमें सिम्टम क्या देखने को मिलेगा, बैक पेन देखने को मिलेगा, haemoglobinuria a few days after oxidative stress, ठीक है। जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होगी ना उसके कुछ दिन बाद हमको हीमोग्लोबिन देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होगी उसके बाद आरबीसी का ब्रेकडाउन शुरू होगा, और जब आरबीसी का ब्रेकडाउन शुरू होगा तो हमको कुछ दिन बाद हीमोग्लोबिन्यूरिया देखने को मिलेगा, ठीक है। और लैब फाइंडिंग की बात करें तो देखिए डिक्रीज सिक्स पी डी, ठीक है, एक्टिविटी, तो ये जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस है इसकी एक्टिविटी कम हो जाएगी और may be falsely normal during acute haemolysis. Acute जब हीमोलिसिस होगी ना तो इसमें हमको ये नॉर्मल देखने को मिल सकता है, लेकिन लेकिन ये फॉल्सली नॉर्मल देखने को मिलता है, और ये जब क्रोनिक होगा तो उसमें हमको ये डिक्रीज देखने को मिलेगा ही। और ब्लड सीमियर की बात करें तो देखिए blood smear shows RBC with Heinz bodies and bite cell. तो ब्लड सीमियर में हमको आरबीसी ऐसी देखने को मिलेगी जिसमें हिंस बॉडीज देखने को मिलेगा और बाइट सेल देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो हिंस बॉडीज क्या होती हैं, तो ये जो आरबीसी होती है हमारी नॉर्मल ना, आरबीसी में यहाँ पे जो है ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से यहाँ पे प्रोटीन एक्युमुलेट कर जाती हैं, इसी को हम बोलते हैं हिंस बॉडीज, ठीक है। अब ये हिंस बॉडीज जो है ये देखिए यहाँ पे जब बनी तो ये जब स्प्लीनिक मैक्रोफेज के पास जाएगा ना स्प्लीन में, तो ये इसको काट के रिमूव कर देगा। जब इसको काट के रिमूव कर देता है इस पार्ट को, तो इस वजह से ये देखिए आरबीसी जो ऐसे है और ये हिस्सा कटा हुआ है, तो इसी वजह से इसको हम बाइट सेल बोलते हैं, ठीक है। तो वही है कि blood smear shows RBCs with Heinz bodies, Heinz bodies देखने को मिलेंगे एंड बाइट सेल देखने को मिलेंगे। हिंस बॉडी की वजह से हमको बाइट सेल देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये पीछे से हम उठा के लाए हैं निमोनिक, जहाँ पे हम G six P D enzyme के बारे में बात किए थे। देखिए bite cells result from the phagocytic removal of Heinz bodies by splenic macrophage. तो ये बाइट सेल कैसे बनते हैं, तो जो हिंस बॉडीज अभी बताया ना कि यहाँ पे आरबीसी में हिंस बॉडीज का फॉर्मेशन हो जाता है, तो इन्हीं हिंस बॉडीज को जब ये स्प्लीनिक मैक्रोफेज रिमूव करते हैं तो बाइट सेल का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो वही है कि think bite into some Heinz ketchup, इसके जरिए हम बाइट सेल को याद रखेंगे कि ये हिंस बॉडीज से बनते हैं। ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे देखिए ये हिंस बॉडीज कैसे बनती है, कौन कौन सी, तो फावा बीन इसमें कॉज करती है। तो वही है कि stress makes me eat bites of fava bean with Heinz ketchup. तो देखिए ये वाला निमोनिक ही याद रखो या ये वाला याद रखो, बस हमको याद रखना है, ठीक है। तो ये वाला भी याद रख सकते हैं कि हिंस बॉडीज जो है ये फॉर्मेशन होता है इनका G six P D deficiency में, इस वजह से हमको बाइट सेल देखने को मिलता है, बस इतना काफ़ी है, ठीक है। और ये फावा बीन की वजह से देखने को मिलता है, तो दोनों याद करके हम कंफ्यूज ना हो, एक ही याद कर लें, ठीक है, एक ही याद कर लें और दोनों जगह काम आ जाएगा। और अगर इसको देखना है तो हम एक बार बता देते हैं। देखिए stress make me eat bites of fava bean with Heinz ketchup, कि जब स्ट्रेस हमको होता है तो ये हमको फोर्स करता है कि हम फावा बीन के बाइट खाएँ with Heinz ketchup, Heinz ketchup के साथ। तो यहाँ पे देखिए स्ट्रेस हो जाएगा, बाइट हो जाएगा कि मतलब बाइट सेल देखने को मिलेगा स्ट्रेस की कंडीशन में और फावा बीन की कंडीशन में, और इसमें हिंस जो है हिंस बॉडीज देखने को मिलेंगे। तो इससे अच्छा मेरे ख्याल से ये मुझे ज़्यादा आसान लग रहा है कि हिंस बॉडीज हमको देखने को मिलेगा और हिंस बॉडीज की वजह से बाइट सेल देखने को मिलेंगे, ठीक है, बस इतना। और यहाँ bite into some Heinz ketchup, ठीक है, सम हिंस केचप में हमको बाइट करना है। तो ये वाला निमोनिक ज़्यादा आसान लगा। बहरहाल आपको जो आसान लगे उससे आप याद रखो। ये हो गया हमारा G six P D deficiency. और उसके बाद फिर हम बात करते हैं पायरुवेट काइनेज डिफिशियंसी। तो पायरुवेट काइनेज डिफिशियंसी देखिए, Pyruvate kinase enzyme कहाँ होता है, तो Pyruvate kinase enzyme ये देखिए, जब हम ग्लाइकोलिसिस की बात करते हैं तो ग्लाइकोलिसिस का जो फाइनल स्टेप होता है ना, ये देखिए, ये पीईपी जब कन्वर्ट होता है पायरुवेट में, तो यहाँ पे पायरुवेट काइनेज वर्क करता है, और जब Pyruvate kinase work करता है तो यहाँ पे एटीपी रिलीज होती है। और हमको मालूम है कि यहाँ से जब ग्लाइकोलिसिस स्टार्ट होती है तो ये देखिए फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट, ये ग्लिसरल एल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, ठीक है, इसमें कन्वर्ट होता है, तो फिर यहाँ से दो मॉलिक्यूल बन जाते हैं, ठीक है, तीन तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल, यहाँ तक छः कार्बन के एक एक मॉलिक्यूल थे, लेकिन यहाँ से दो, तो दो पाथवे चलता है। तो यानी जब ये एक कन्वर्ट होगा तो यहाँ पे एटीपी जनरेट होगी, एक एटीपी और दूसरे वाले से एक एटीपी, तो यानी इस स्टेप में एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से दो एटीपी जनरेट होगी। तो देखिए यहाँ पे दो एटीपी जनरेट होती है, यहाँ पे दो एटीपी जनरेट होती है, और यहाँ पे देखिए इस वाले और इस वाले स्टेप पे एक एक एटीपी यूज होती है। तो पूरे ग्लाइकोलिसिस में हम देखेंगे दो एटीपी यूज होती है और चार एटीपी बनती है, यानी ओवरऑल दो एटीपी हमको गेन मिलती है। तो ये ग्लाइकोलिसिस में हुआ। और हमको मालूम है कि जब आरबीसी जो होती हैं, ये आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है, इस वजह से यहाँ पे एन एरोबिक ग्लाइकोलिसिस देखने को मिलती है, और यहाँ पे सिर्फ हमको जो एटीपी प्रोडक्शन देखने को मिलता है इसी ग्लाइकोलिसिस से। तो देखिए दो यूज होती है, चार बनती है नॉर्मल कंडीशन में, लेकिन जब यहाँ पे एंजाइम डिफिशिएंट हो जाएगा ना तो ये दो तो बनेंगी, तो दो यूज हुई और दो बनी, तो फायदा तो कुछ हुआ नहीं। अब ये आरबीसी की जरूरत कहाँ से पूरी होगी, ये जो दो बन रही थी इसी से तो आरबीसी की जरूरत पूरी हो रही थी। अब ये जब दो नहीं बनेंगी तो आरबीसी में एटीपी जो है, एटीपी की डिप्लीशन हो जाएगी, एटीपी की कमी हो जाएगी। तो यही यहाँ पे बताया जाता है। देखिए Pyruvate kinase deficiency, तो Pyruvate kinase deficiency में क्या होता है, ऑटोसोमल रिसेसिव है, ये चीज़ पहले बताई गई। और pyruvate kinase defect, pyruvate kinase enzyme में डिफेक्ट देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से एटीपी कम हो जाएगी। देखिए हम यहाँ पूरा मैकेनिज्म बता दिए। अब एटीपी कम होने की वजह से आरबीसी जो होंगी ना ये रिजिड हो जाएंगी, और जब आरबीसी रिजिड हो जाएंगी तो स्प्लीनिक मैक्रोफेज इनको रिमूव कर देंगे, तो ये एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलिसिस हमको देखने को मिलेगी, ठीक है, एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलिसिस देखने को मिलेगी। और इसमें क्या होगा, increases level of two three bis phosphoglycerate, two three bis phosphoglycerate का लेवल हमको इंक्रीज देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये जो है यहाँ पे देखिए, ये हमने हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल बना रखा है, और यहाँ पे टू थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट प्रेजेंट होता है। और जब टू थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट प्रेजेंट होता है ना, तो ये जो चेन होती है आपस में टाइट हो जाती है, जिसको हम टॉट कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। और जब ये टाइट हो जाती है ना, तो ये ऑक्सीजन के लिए लेस सेंसिटिव हो जाती हैं या ऑक्सीजन बाइंडिंग कैपेसिटी इनकी कम हो जाती है, ठीक है। तो यही यहाँ पे है कि हमको टू थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट के लेवल में इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है, जिसकी वजह से decrease haemoglobin affinity for oxygen. तो ऑक्सीजन के लिए हीमोग्लोबिन की एफिनिटी कम हो जाती है, क्योंकि ये टॉट कॉन्फ़िगरेशन में आता है, इस वजह से ऑक्सीजन बाइंडिंग की एफिनिटी जो होती है हीमोग्लोबिन में कम हो जाती है। ये हो गया। और फिर इसके बाद फिर बताया गया haemolytic anaemia in newborn, newborn में हमको हीमोलिटिक एनीमिया देखने को मिलेगा। और लैब टेस्ट की हम बात करें तो यहाँ पे हमको blood smear shows burr cells, हमको बर सेल्स ब्लड सीमियर में देखने को मिलेंगे। तो ये देखिए ये बर सेल हम बना रखे हैं, ठीक है, यहाँ पे। तो ये कि लैब फाइंडिंग में हमको blood smear shows burr cell, burr cell देखने को मिलेंगे। तो देखिए बर सेल को हम इकाइंथोसाइट भी बोलते हैं, ठीक है। तो इकाइंथोसाइट में देखिए जो इसके ये प्रोजेक्शन होते हैं ना, ये इवेंट्स होते हैं, यानी बराबर प्रोजेक्शन होते हैं, तो इसी को हम बर सेल बोलते हैं। ये हमको देखने को मिलता है पायरुवेट काइनेज डिफिशियंसी की कंडीशन में। तो ये हमारा G six P D deficiency और पायरुवेट काइनेज डिफिशियंसी हम दोनों देख लिए, ठीक है। इसमें ये जो हमारे ग्लाइकोलिसिस का फाइनल स्टेप है ये कम हो जाता है, मीन्स यहाँ का जो एंजाइम है डिफिशिएंट हो जाता है, जिसकी वजह से ये एटीपी जनरेशन नहीं हो पाता। एटीपी जनरेशन ना होने की वजह से यहाँ पे आरबीसी में एटीपी डिप्लेशन होगा, जिसकी वजह से रिजिड हो जाएगा और एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलिसिस देखने को मिलेगा। और टू थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट की कमी होने की वजह से ऑक्सीजन बाइंडिंग एफिनिटी जो होती है हीमोग्लोबिन की ये कम हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे हीमोलिटिक एनीमिया न्यूबॉर्न देखने को मिलता है और ब्लड सीमियर जो होते हैं ये बर्सल दिखाते हैं। जबकि यहाँ पे G six P D deficiency की बात करें, देखिए ये एक्स लिंक रिसेसिव है और देखिए ऑटोसोमल रिसेसिव है, दोनों में ये फर्क हुआ। और उसके अलावा देखिए यहाँ पे G six P D defect हमको देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ये देखिए ये कम हो जाएगा, और जब ये कम होगा तो ये कम हो जाएगा, और जब ये कम होगा तो ये देखिए ये ओवर एक्टिव हो जाएगा, और जब ये ओवर एक्टिव होगा तो सेल जो है ये सेल में लाइसिस हमको देखने को मिलेंगे, सेल ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को झेल नहीं पाएंगे और सेल ब्रेकडाउन होने लगेंगे, ठीक है। तो यही यहाँ पे है। और ये sulpha drugs, anti malarial drugs और फैवा बीन्स से आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और इसमें एक्स्ट्रा वेस्कुलर, इंट्रावेस्कुलर हीमोलिसिस दोनों देखने को मिलती है। और इसमें देखिए यहाँ पे हिंज बॉडीज़ का फॉर्मेशन होता है, और इसी हिंज बॉडी को जब मैक्रोफेज रिमूव करते हैं तो वाइट सेल का फॉर्मेशन हो जाता है, और इसी को हम यहाँ इस तरह याद रखेंगे, ठीक है। और इसमें हम जब लैब फाइंडिंग की बात करेंगे तो G six P D defect हमको देखने को मिलेगा ही, ठीक। तो ये हमारा ये दोनों टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब हम बात करेंगे सिकल सेल एनीमिया और एच बी सी की।